श्री क्रुष्ण का नईया लाल की जै आत्मिय स्वजनो जैशी क्रुष्णा सत्कर्म परिवार के तत्वावधान में केडिला फार्मासिटिकल्स परिवार द्वारा आयोजित वैश्विक सामुहिक ऑनलाइन श्रीमद भागवत सप्ताह जो पित्रु पक्ष में 11 से 17 सितंबर 2022 में निर्धारित हुई है उसका विश्व भर से इतना सुंदर प्रतिसाद आ रहा है हनुमान जयनती 15 अप्रिल के आसपास तक 500 से अधिक पोथी रजिस्टर हो चुकी है प्रियस्वजनों हमारे सनातन वैदिक हिंदु धर्म में करतव्य है कि जिन पितरों ने हमारे परिवार से हमारे बीच में से बिदाईली है शरीर त्याग दिया है उनके श्रेयार्थ श्रीमद भागवत सप्ताह करना ये हमारा कर्तव्य बनता है संतानों के रूप में पितरों के लिए आप करना चाहें स्वयम के लिए करना चाहें आत्मकल्यान जिसको कहते हैं परिक्षित को जब पता चला कि मृत्यु समीप है तो बाद के लोग कथा करें इसी प्रतिक्षा क्यों करें हम स्वयम अपनी कथा का श्रवण ना कर लें सबसे स्रेष्ठ होता है वो तो तो पित्रुश्रयार्थ आत्मकल्यार्थ या भागवत भक्ती के लिए किसी भी हेतु से आप इसमें जुड़ना चाहें आपका स्वागत है बतादू यह संपूर्ण निश्युल्क है सतकर्म परिवार और क्यडिला फर्मासिटिकल परिवार की ओर से यह समात सेवा का अध्यात्मके क्षित्र में अपना योगदान है प्रियस्वजनों यह सारा कार्यक्रम यूट्यूब चैनल पुज्यश्री भाई पर प्रसारित होगा इसलिए अत्यनत आवश्यक है कि आप अभी इसी समय यूट्यूब चैनल पुज्यश्री भाई को सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म की लिंक मिलेगी लिंक पर क्लिक करोगे कि पूरा गूगल फॉर्म खुल जाएगा वो फॉर्म भर दीजिए सब्मिट कर दीजिए आपकी पोथी रजिस्टर हो जाएगी प्रियस्वजनों जहां जहां भी विश्व भर में आपके स्वजन रहते हैं स्वयम तो पोथी रजिस्टर कराईए अपने सभी स्वजनों को भी प्रेणा दीजिए ऐसा मौका बार-बार नहीं आता है प्रियस्वजनों तो आईए हम सब भगवान श्री कृष्ण की भक्ती के लिए अपने पितरों के प्रती अपना रुण चुकाने के लिए स्वयम के कल्यान के लिए इस विराट, विशाल, वैश्विक, भागवत सब्ता हमें सम्मिलित हों गूगल फॉर्म की लिंक है डिस्क्रिप्शन में क्लिक करें फॉर्म भरें और जो कोई जानकारी आप यदी प्राप्त करना चाहें तो संस्था के फोन नंबर, इमेल आईडी यह सब कुछ स्क्रीन पर उपलब्द हैं आप संपरक कर सकते हैं आईए पुथी रजिस्टर कराईए जै श्री कृष्ण श्री कृष्ण का नयालाल की ब्रह्मन करेने जारे नारत जी पाचा पधार्या एक वात यमने स्पष्ट समझाए गई के प्रत्येक राणी पासे श्री कृष्ण नी उपस्थिती छे मुट्टा भागे लोगको आखा प्रसंग ने चमतकार मखः पावी दे जग भगवान एक माँ थी आने एक स्वरूप करया आने बदे पहुंची गया इससे चमतकार के रूप में मत लेना अने एरिते जुओ तो जे स्वरूप हो चे बदा भगवान ना चे न विजा को ना चे वेदिना पुरुष सुप्तमा रुशी बहुस पश्ट के चे ओम सहस्र शीर्षा पुरुषा सहस्राक्षा सहस्र पात सभोमिं सर्वत स्पृत्वात्यत अत्यतिष्ठत दशांगुलं भगवान नो वरनन करियो हजार हाथ हजार पग हजार मस्तक हजार हाथ के हजार पग के हजार मस्तक एक केवड नौसो अठाणू नौसो नौवानू अने हजार थे आए न थी हजारो लाखो अंगिनत मतलब ये हुआ every head belongs to God, it's God's head every leg, every hand, it's God's leg, it's God's hand आपनी भीत रहला परमतत्वनु जागरण था इतला माटे आवश्य ज़ भक्ती ना द्रश्टी कुन थी जो ये तो भक्त जारे परमात्मानू स्मरण करतो होई त्यारे भगवान एक शन माटे पन एना थी दूर होई शक्तोज न थी संसार मा एक बात याद राग जो शरीर थी साथे रहवू शक्य पन थी अने आवश्यक पन थी फिजिकल प्रोक्सिमिटी इस नोट पॉसिबल और इस नोट नेसेसरी अलसो मानसिक सामीप्य बहु जरूरी च शरीर ना सामीप्य थी तो मानस कंटाली जाए त्रासी जाए अठवाड़िया मा एक दिवस रवी बारे जो पती घरे रहे ने तो पत्नीन सारू लागे काजे घरमाच पपलो सतत घरमान घरमा होई तो पत्नी पन कंटाले दस पंद दी जे के अवे जाओ के बाहर उने कहीं करवाजे उन्हें आटो माही आओ सतत सामीप्य शारिडिक समीप्ता जरूरी न थी यहने गमे पर नहीं मानस है पर मानसी करी थे तमने कोई गमतु होई और तमे ना विचारो करो तमने क्या रहे में लागे का बहुँ विचारो थे गया वे जवादो तो मैं जिटलाएना विचारों करें एकलोएनो आनन्द आवेश इवरी ते भक्ती इस सतत इश्व भक्ती न मुळुमाचे भजधातू इस भजमाथी पथी भजन बन्यू स्मरण करवू, निरंतर स्मरण करवू अनि निरंतर जे परमात्मानू स्मरण करेशे अना थी प्रभू दूर जतोज न थी के भक्तोई जारे पन प्रभू नू स्मरण कर्यू प्रभू हजरा हजूर पछे गजेंद्र होई अपने कथा मा जोई गया ए दुरूव होई ए प्रहलाद होई के गोपी होई के कोई पन होई अजोड हजार राणियों ए खरेखर तो वेदनी सोड हजार रुचाओ छे अध्यात्मीक अर्थ जोई ये तो वेदमा एक लाख रुचाओ छे इमाधी चार जार रुचाओ जिन्यान काण नी छे एसी जार रुचाओ कर्मकाण नी छे अने बाकीनी सोड़ हजार रुचाओ उपासना काणनी एक एक रुचापन जो तमे आत्मसात करो तो ये तमने परमात्मा सुधी लई जो आमाटे सक्षमच कोई एक मंत्र पन जो रदयस्त थाई जाए कोई एक रानी का हाथ भी पकड़ लो वो आपको परमात्मा तक ले जाएगी क्योंकि परम्तत्व उसके पास निरंतर है एप अच्छी प्रभुये पंडवों नो हाथ जालेो राज्यस्त ये एग न करो तो पंडवों ने राज्यसत्त आपवानियो थी संपत्ति जोई है इंद्रप्रस्त नगर वसावानों तो यह मा यह संपत्ति कहां से आएगी दुर्योधन ने पंडवों को संपत्ति कुछ नहीं दी केवल जंगल का प्रदेश दिया उसमें नगर वसाना था अटलो मोटू राज्ये वसावानों संपत्ति कहां थी आएगे पंडवों इतला तेजस्वी कोई नहीं पासे मागवा जाए नहीं वो मांगेंगे तो नहीं कोई कहे आउंके सामने आकर कि मैं मदद करता हूं तुम्हें वो मदद लेने के लिए भी पंडव तयार नहीं सापना थाई रही तिनेमा भगवान पुरे-पुरु योगदान पतानों अप्वा मागता था जो कृष्णना मार्ग किवा होई छे जब इश्वर मदद करना चाहता है नहीं तो किसी भी रूप में करता है श्री कृष्णन ने एक वातनी खबर पड़ी कि एमनी बेहन अबदराने अर्जुन प्रत्य सौफ्ट कॉर्नर प्राचीन भारत में भी पद्धती अती पहले थी स्पष्टता करे दो अस्पेशली फोर मा यंग फ्रेंज ने था का हू करे मामा फोईना तो कजीन थाई इनना लगन करावे यस प्राचीन भारत में पद्धती अती वेद आजे पणा पद्धती दक्षीन भारत में तो एवू के मामा नी दिकरी साथे पहला लगन थाई मामा नी दिकरी इन जो तमें ना पाड़ो तो घणी वक्ते परिवारों अच्चे संबंद बगड़े कि हमारी दिकरी नौली थी बाब जी आजे पणा संबंद साथ दक्षीन भारत में एना प्रोज अने कौंस बनने छे ना सारी बाबतो पण छेन खोटी बाबतो पण छेन खोटी बाबतो पण छेनी चर्चा मारे त्यर जहू न थी श्री कृष्टन ने खबर पड़ी के सुभध राजी ने अर्जुन प्रत्य साफ्ट कॉर्णर बगवा ने आखू गोठवी दिदू अर्जुन ने बोला इनका जो सुभध राणने तारा प्रत्य लागणी छे तारे नों स्विकार करवो जो ही अर्जुन के खेविरी ते अर्जुन ने कहूँ कि अमारे द्वारी कामा एक उत्सव आवे छे नगर नी बाहर एक मंदीर छे मां बद्धा लोकों भेगा थता होई छे मेड़ों भरात होई जे बदा जावे तियां कर तू ए उत्सव वखते मंदीर नी बाहर सन्यासी बनीन बेश जे बगवा कपड़ करे निर्थे शुबदरा ने कहूँ क्या दिवसे अर्जुन त्या मंदीर नी बाहर बेठो शे सन्यासी स्वरूपे तू रथ लेने जजे अर्जुन ने बुलावी ले जे अंतामे बनने जना निकड़ी जजो पच्छे भागी जजो इम तों के वी देखो अतामे बनने जन कहूँ तो ये प्रमाने थयू अर्जुन सन्यासी ना रूपे त्या मंदिर नी बारजी ने बेठो सुबदरा रथ लेने आवी अर्जुन रथ मा बेठो अने बनने जना भागी गया जेवी खबर पड़ी द्वारी कामा तो हो हो था गयो ए अर्जुन ये सुबदरा नू हर करियो अर्जुन ये सुबदरा नू हरन करियो को चुन लुकंत चर्चा करवान मुद्ध मड़ी कि बल्राम जी तो इतला बदा गुस्से थाया ता आपर संगे मारी ना खेश पांचे पांडवाने खतम करी ना खेश अर्जुन नी हिम्मत अच्केम थाई श्री कृष्ण मुटा भाई अवे रेवादो आपने अब दू न कराए सुबदरा ये समझनी अती अर्जुने मोटो चे अने बनने एक बीजाने गमता था तो आपने करिया पी एमाज आपनी शोबा चे बल्राम जी के खबरदार क्या रहे नहीं संभवेया अर्जुन नी हिम्मत कैम थाई के सुबदरा ने भगाड़ी गयो कृष्ण के चे मुटा भाई तमारी पासे काई खोटा समाचार आवया चे अर्जुन सुबदरा ने नती भगाड़ी गयो सुबदरा अर्जुन ने भगाड़ी गई चे रत सुबदरा ये चलावे लो गाड़ी जे ड्राइव करे भगाड क्रुष्ण बल्राम नानपन थी साथे मोटा थ्या प्रेम अतव बनने भाईयों वच्चे आप्रसंग में लईने बे भाईयों वच्चे बे वरस्चुधी अबोला रहाच। पंश्रीकृष्ण ने धिरती धिरे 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 करी बल्राम जी ने मनावी लिधा अर्जुन ने सुभदराना लगन करावी आप्या अने वड़ावती वखते पुश्च कल संपत्ति आपी छे पांडवों ने नवाई लागी कयो प्रभु आटलू बदू नहोए अने एक डगलू जोजी मारी साथे आगलावा माकता हो तमे प्रसंग माँ तो एबद्धेज संपत्ति दुरियोधन अने शकुनी साथे जुगार रमता रमता युदेश्ठीर एक कल्लाकनी अंदर हारी गया जी इंद्रप्रस्थनु राज्यन बदू जी विचार करो श्री कृष्ण निश्यू स्थीती था है जबर्जस्त अक्रोश आलो छे कृष्ण न आप महाभारत माचो तो खबर पड़े श्री कृष्ण ने पांडवोनी लेफ्ट राइट एंड सेंटर जाटकनी करी ना कीच तमे जुगार रम्याज केम तमे गयाज केम जुगार रम्वा मत पंडवो के पुण प्रपू काकानू आमंत्रान तो कृष्ण के जानू छो हूँ के काका तरीके जो आमंत्रन मोकलिष्ट वडी लोनी आग्न्यानू पालन करवुज जो ये एम कहीना लोको आउशे रुतराष्टे जाल फेंकी ने जाल मा तमें फसाई गया वाइड यू गो फॉर गेंबलिंग खड़ाबी ना क्याψी रिच शैर कहड़ाबी ना क्याज खुशे पमें दरेक वखाते मने पुछींे बधू प्रभू आमं करें प्रभू आमं करें अप sign गटकोपर मातो नहीं रमातो है ने गोकुलियू गाम चेले, हाँ, बहु रमाइचा, उन्हें को गोकुलियू गाम पची गाटकोपर ने, पची मथुरियू गाम कई श्ञे, चंद्रेश भाई, तमें मारा बहु आला चो, आतो ठीक चे तमें बिजनेस्मेंट बिनने ने जे तुम्हें लॉयर बहुत सारा बन्या होते है चंद्रेश भाई केचे अहीं यां बेठा चे कोई नती बीजा बदा चे बहुत दुखनी वाद चे कोई पन व्यक्ति मारी तो बहुत स्पष्टवा तो होई चे भाई मने के पिछले एक घंटे से मैं सुन रहा हूं इतनी स्पष्ट बातें कोई नहीं कह सकता इतनी स्पष्ट बातें आप बुलते हैं पबलिक में मने कोई नो डर न थि भाई आप रिष्यों नो डर राखि दर एक भगवान्नों बिजा कोनों डर एक बाद जुगावरज न होई पड़ जनमाश्टमी नो तो बिलकुल ना होई अखुवरस ना रमता है पड़ श्रावण में इनो आवे इतले शरू करे हवे पछी तमने खबर पड़े के कोईक व्यक्ति रातना बार वागया सुधी जुगार रमी अने बगवान ना जनम ना दर्शन करवा माटे आवे उछे तो अने मंदिर मां थी धक्का मारी इन बार काड़ी नाग जो अने को के तने कृष्टन ना दर्शन नो अधिकार न थी अनुमारी तो एक इच्छा के जम बीजी अक्टोबरे भारत देशना बद्दाद दारुना पीठा बंद रहेच यहने ड्राइडे के हूँ के लोको बीजी अक्टोबरे का के गांधी जिनन नो तो गम तो आवे सन मारी इक इच्छा छे कणी कथाओ मामे कहूँ जा अने जारे समादना अग्रणियों बेठाओ है तारे खास को के मारी इक इच्छा छे जनमाश्ट मीने दिवस से अने राते दुनिया भरना जुगार खाना बंद रहेवा जोईए आमारा कृष्णन और जनम दिवस कृष्णन और गम तो न थी जुगार अमना भातेल माँ जारे कथा आती नहीं पेशोगे जोई हश्चे लाईवावेले जामनगर नो नानकडू गाम जामनगर जिल्ला नो नानकडू बुटे वारो हकुबा जाडे जाने अमना परिवारेक आयोजन करेलू त्रीस त्रीस जारपां त्रीस त्रीस जार मानसो गामड़ाव माथी ट्रको लईले नावे ने ए द्रश्योजवाज़े वाश्यवाशचे चंत्रेश्वाधितामए कुब दियाओ आवावावावा गामड़ामा कथा आतेरे साथे ये जे प्रजान ये त्यांगर्ण न इंगलिश मा बोला है न हिंदी मा बोला है ये ख़दम गामडानी भाशा मा बोलवूं पड़े कान के सेज पन बोटू बीजु काईं बोलवा जियत हम जेद नहीं अनेक लोगोई आजे रहें त्या कथा मा कहूँ अनेक लोगोई संकल्प करया भागवत जी ने स्पर्श करी ने कि मैं जिनगी मा कोई दी चुगार नहीं रम ये हमें पाना ने हाथ न लगा लिए अनेक लोगोई त्यां संकल्प करया मासाम मातो गुला घाट में त्या किटला लोग कोई संकल भूक रहा राजस्वे एगनवखते बगवाने भीमने अरजुनी मदर लईने जरासंद ने मारे हो जरासंद एवखते दुष्टवृत्ती ना राजाओ ना युनियन नो नेता आतो एशुकर अबदा राजाओ अधार्मीक राजाओ भेगा था ही कोई कल दो कल धार्मीक राजा देखा है इन्हें हरान करे हरावे संपत्ति बदी वहची ले राजाने जरासंद ने मारे हो त्यारे इबदा राजावने जेलमा थी मुक्त करया जरासंद नी कैदमा थी मुक्त थाएला राजावे भगवान श्री कृष्टन नी स्तुती करी वो उसंदर मंत्र बासर्ष मा पाने 41 मों श्लोक आचारियों आने कलेश नाशक मंत्र तरीके उड़केज कोई पन मुसिबत मा तमें फसाया हो शारिरीक, मानसिक, आर्थिक, अनेक प्रकानी मुसिबत हो सामाजिक बूज मनमा चिंता उद्वेग रहतो होई, कलेश रहतो होई विचार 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 आवया करता होई, रात रात पर उंगना आऊती होई अनिद्रानों रोग लागू पड़े अने लिदे पची एसिडिटी ने कॉंस्टिपेशन ने, माईग्रेन ने अविवधी बिमारियों शरू थे गई होई साइकोसमेटिक डिजीजिस विजु कहें सुच्तू नहोई मात्र चिंताज मनमा आवया करती होई अबधानों जो शिकार बने होने आमा थी जो छुटू होई आ मंत्रनों अनुष्ठान कर जुँ कलेशनाशक मंत्र, अनुष्ठाननों विधिये वो छे अखा दिवसना कामकाथी परवार या पची मात्र सुवानों बाकी होई एवक आते शक्य होई तो स्नान करे लो नहीं तर हाथ पक दोई स्वच्छ कपड़ा ले सुती वक्षते पहरी है एए स्वच्छ कपड़ा पहरी बगवाना अगल बेसी गीनों दिवो अगरबत्ती करी औने आ मंत्रनी एक माला करो एपच्छी मौन धारन करी कोई नहीं सारे विजा सारे वात नहीं करानी मनमा के वड़ आज मंत्रनू रटन चालतू होई एरीते कर्शो उंगवानी बेबे के त्रंत्रन गोडी ले त्यारे मांड चार कर लाक सुई शक्छे एवा लोको ये आ अनुष्ठान करिऊ छे वगर गोडी ये साथ साथ का लाकूंगे छ अने यमनी समस्याओ यमनी मुश्केलियो पन बदी दूर थाई छ एक बहु संदर पत्र मने परम दिवस एक भाही आपे हो मने के भाही ये खादे आव्या था अपना हरिश भाही पारेक परम पुझे भाही आज थी त्रण महीना पहला हुँ मारा धन्दा की ये मुश्केली मा आवी गयो हतो एना इसाबे मारू मन घणूज ज्यात्यां भटकतु हतो मने दिवस रात कोई पन काम मा चित लागतु न होतु मारी मुश्केली आर्थिक नोती पन मने समय नी राह जोवाती न थी एने इसाबे मारी तब्यत उपर पन असर थाई हती पन आपनी भातेलनी कथा दिमे दिमे शान्त थतु गयो शान्ती थी विचारों मा परिवर्तन आवियो एमा पन ए समय आपनो एक शलोक कृष्णाय वासु देवाय सामबडी कंठस्थ करी रोज ए शलोक बोलू छू दिमे दिमे उकेल मली रहो छे अने ए मन शान्त थाई हो छे हवे मन शान्त थे तब्यत सारी थाई छे दस एद लिखी तन आपना चरणो मा हरेशना जेशी कृष्णा माच्यो आवि तो अनेक पत्रो अकलेश नाशक मंत्र ना पुरावा रूपे मढ़या छे एक एक चरणों बोलिश मारा पचिए आप सव कृष्णायवासुदेवाया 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 हर ये परमात्मने हर ये परमात्मने प्रणतह कलेशनाशाय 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 प्रणतह कलेशन पुत्र ने, हर ये, हरी ने, हरी शब्दनी पन व्याक्या समझीले जो व्याक्रण निरी ते संस्कृत मा, हरती इती हरी, जे हरन करे ते हरी, भक्तना मन्ना कलेश, ताप, संताप, पाप, कष्ट, नुझे हरन करे ते हरी, अने, हरन करूँ एतले, एने, खबर पन न पड़े विरिते लई लेऊ, आपनने, खबर पन न पड़े, एविरिते हापना जिवन नी समस्याव बदी हल्थ अती जाए, अने, एवी कृपा जे वर्सावे, ते हरी, परमात्मने, परमात्मने, प्रणतख क्लेश नाशाय, जेने प्रणाम करवाथी, मनना क्लेश नाश पामेच, एवा, गोविन्दाय नमो नमह, गोविन्दने नमो नमह साइकलिक छेले, वारम वार नमस्कार, गोविन्द शब्दनी पन र्याख्या समझिए, गवाम विन्दती इती गोविन्द, गायो ने जे साचवे, ते गोविन्द, बगवान श्री कृष्ण ने विनन्ती करो के प्रभू आप तो लाखो गायों ने साचवो छो मारी एक गाय नहीं साचवो प्रभू बगवान कदाज पूछे क्तारी कई गाय प्रभू ने को प्रभू मारा मन रूपी गाय वह आपना छो चिन्ता शाम अटे थाई छे कारण के आपने अपना मनने साचवी शक्ता नथी अर माइन्ड treating अंडर अर कांट्रोल तेथी चिन्ता थाई करणी तम्हें प्लानींग करें चिन्ता करो बूठवी ने कि आपने रोज संदा पांथी शाड़ा पांथ चिंता करवानी आउ बने कि पांच वा गया चिंता चालू साड़ा पांथे गया वे चिंता बंध यह उथाई छे नहीं आपने दो कहीं क वीचारवा बेठा हो येने मन क्याईनो क्याई अनकंट्रोल्ड जतू रेच and that causes worry गामणानों जीवन जने जोईवशे ने खबर अशे गोवाल नी आजूबा जूजे गायो रेने इबू सलामत होईश गोवाल गायो ने लेज चराववा निकले पुट्टा भाग नी गायो गोवाल नी आजूबा जूजरे गोवाल अमनी रक्ष्ण हमेशा करे पर कितली गाय एवी होई जिक्याँ दूर लिलू घास जूए लल्चाए अने घास खाव माटे गोवाल थी दूर जाए गोवाल थी दूर जे गाय गई अने डंडो पड़े अने कोई शिकारी मारे अने कोई जंगली प्राणी खतम करे संसार मांपनी उच्छे भाई आपणूँ मन रुपी गाय जिया सुधी गोपाल क्रुष्णनी आजू-बाजू रेचें त्या सुधी बहुस सलाम अच्छे पना अपनु मन संसारनी घणी लालचो संपत्ती सत्ता संदरिय प्रतिष्ठा लुकोनी वाहवा एनी पाचल भागेच लालच मा अने त्यांट पची एने फटका खावा पड़ेच प्रभुने को प्रभु मारा मन रुपी गाईने हुँतो साच्वी शक्तो नथी तारा चलने मुकूछु तुँ साच्च हो ए गोविंद तुँ साच्च हो तने वारम वार नमस्कार हरी अनन्त हरी कथा अनन्त प्रभु स्वयम अनन्त छे प्रभुनी कथा पुन अनन्त छे दशम सकंध मा सुधामा जीना प्रसंग ने आजे टुंक मा वरुनन करी अने मारे अग्यार मा सकंध ने के टलिक वातो के वीज सुधामानी वार्ता तरीके तो बथाने बहु खबर जेक पहुआ लेने गया सुधामा बिचार गरीबता पहुआ लेने गया ने कुरुष्टे मित्र ने मदद करी बद उदा ही दी तु सुधामानी कथाने मात्र मित्र ने मदद करी एरिते नहीं लेता अमां घणू बदू जुवानों मदद चक्कस करी छे पर तमें जुओ प्रभुने जे आपवूतू ने तो बदू मोकला भी आपियो सुधामाना हाथ मा आपिन नथी मोकला जे ग्रेस फुली अपाई छे यारी ते अपाई छे कृष्ण जे वो ग्रेस बीजो कौन आपिशा सुधामा शब्दनो अर्थ समझो बेरी ते काउं भागवजी मा सुधामा नाम न थी हो श्लोको मा भागवजी मा शुव नाम छे यद्रच्चयो पपनेन वरतमानो ग्रुहाश्रमी आएक साचो ब्राम्मन छे कृष्ण स्यासित सखा कश्चित ब्राम्मनो ब्रम्ह वित्तमह ब्रम्मने जाननारो ब्राम्मन छे साचो ब्राम्मन छे पवित्र ब्राम्मन छे ज्ञानी ब्राम्मन छे तपस्यानु तेज जेना चेहरा पर जड़के छे एवो ब्राम्मन छे संसार प्रत्य बहुँ ध्यान न थी आपियो तेथी दरीद्र रहो छे पने एक वाद कही भारिया तस्य कुछे लस्य कुछे लस्य तस्य कुछे लस्य भारिया अब आग कुछे लस्य शब्द न बेरी ते अर्थ थाए विशेशन तरीके पन लेई शको और प्रोपर नाउन तरीके पन लेई शको ग्रामेटिकली adjective तरीके पर लिशेक होने प्रापर नाउन तरीके होने तस्य कुचा इलस्य विप्रस्य तो ये adjective थाई विशेशन ना रूप मारो तो कू चाईल चाईल इतले वस्त्र कू इतले खराब मेला जेना वस्त्र मेला छे ते कुचाईल भागवजी नी समाधी वाशाने समझ्ज वस्त्र कोना मेला एक तो गरीबी आभी गे हमां मेला कपड़ा इतले दरीदी रहता आभी जगे पन बिजी वात आ समाधी वाशा छे वस्त्र एक केवर पहरेलू कपड़ू न थी तो आ शरीर रुपी वस्त्र छे वासाउं से जिर्णा नियता विहाय बगवजी गीता माँ प्रमान मड़ी का शरीर रुपी वस्त्र छे कुचाईल देह रुपी वस्त्र जेनू मेलू थयू छे तो यहनों ये कर थे वो थे के वृद्धत्व चक्कस तमें जो सुदामानी चित्र दोरों ने ये वृद्धत्व आविज जाए तमें अधार वरश्णों सुदामा कलपी है को हजी एक डगलू आगल चालो अर्थमा अर्थनी खान छे माथी रत्नो काडवाना छे अजी थोड़ा गुंडा चालो तो पहलू तो कुचैल मेलू वस्त्र दरिद्रतानू द्यों तक विजू कूचैल शरीरुपी वस्त्र वृद्धत्वनू द्यों तक अने त्रिजू अशरीरुपी वस्त्र जने मेलू करिव एकले जिन्दगी केवी जिवाई याद करो कबीर जीना भजनने चदरिया जीनी रे जीनी राम नाम रस भीनी चदरिया जीनी रे जीनी अने माँ कबीर कहे छे के बदा एवी ओढ़ी छे के ओढ़ के मैली की नी चदरिया लेकिन दास कबीर ने ऐसी ओढ़ी जियों की त्यों धर दीनी चदरिया आपने बद्धा ये लिए आर्थमा जो ये ने तो आ कुचाईल ए जीवात्मानू प्रतीक छे तमे हुँ आपने बद्धा ये कुचाईली चे ये सुधा माँ चे इश्वरे आपने आ शरीर रुपी वस्तरा आपियो चे पन जेने आपने जीवन के ये चे मापने इकज काम करियो आप जादरने मैलीज करीच किटली किटली आशाओ साथे भगवाने आपने मनुष्य जन्मा आपियो तो जन्तु नाम नरजन्म दुरुल भतरम पुंस्त्वम ततो विप्रता विवेक चुडा मनीमा श्रुमदाद्य शिंकराचारी जी कह चे कितने लोगों ने कहा कि ये मनुष्य जन्म दुरुलभ है त्यासी लाख नववानू हजार नवसोन नववानू शरीर छोड़या पच्छी आमानव देहे मलेओ छे फाइंड द प्रॉबेबिलिटी वली पाच्छो क्यारे मलशे वन इन ऐटी फोर लेक्स और हमने इस मनुष्य जन्म का किया क्या बगवाने सरस्मजानू शरीड आपिव सरस्मन आपिव सरी आपिव संपत्ती आपि समाजमा प्रतिष्ठा आपि सुंदर पच्छू करिव आपने अब दानू What use did we put to it? Solomon Grundy born on Monday, Christian on Tuesday, married on Wednesday That was the end of Solomon Grundy आपने पने आज करिव ने सम वारे जन्मिया, मंगल वारे मुटा थया, बुध वारे लगन थया, गुरु वारे चोक्रा थया शुक्र वारे चोक्रान प्रना व्याशनी वारे मांदा आपने अन्रवी वारे अच्युतम That was the end of Mr. Chagan Lal नरस्वरी राइम्स चे जन्य एपन आपड़े जो सर्खिरी तर समझे जवान गणु शिक्वानु चे नना शुक्रा हो गुले नि पुसी कैट, पुसी कैट, पुसी कैट, what did you do there? What did, where did you go? I had been to London पुसी कैट, पुसी कैट, पुसी कैट, where had you been? I had been to London to see the Queen, to meet the Queen अपुसी कैट, पुसी कैट, what did you do there? I looked at the mouse below the chair न बद्धा पुसी कैट पुसी कैट पुसी कैट, क्या गईती? London गईती, ओहो लंदन, क्शु काम? to meet the queen राणी ने मडवा गई थी वाह वाह करिशू त्याँ जही ने खूरशी नीचे उंदरडो जो इन पाची आई I looked at the mouse below the chair किस लिया आये थे और क्या करके चले इस संसार से मूरक जनम गवायो ज्याँ लगी आत्मा तत्रचीन्यो नहीं त्याँ लगी साधना सर्व जूठी मानुखा देहतारो एम एड़े गयो वासनानी जम मावठानी जम रिश्टिवूठी क्या किया तो आपने बद्धा जे कुछ ऐल छीए जीवन पर डागज पाड़याच अने तिथी आपने बद्धा सुधा माँ छीए सुधा मानो पण व्याक्रण सम्मा तरता से संस्कृत माँ दाम एटले बंधन रसी सुधा मा जे सारी रिते बंधाये लोच कर्म मा जे सारी रिते बंधाये होच ते सुधा मा दरीद्र छे कारण इश्वर ने श्यू जो हिये चे इश्वर ने आपने बंगलो गाड़ी आपी श्यू बगवान पंदर सो फुट नो फ्लेट बनावे चे बगवान क्या की पूत्वी मारी जेमत तुमने पंदर सो फुट आपानो शू आप शो बगवान ने चार मीटर कपड़ू आप शो बगवान ने पंद सुशी लाचे ने पतनी बुद्धिनु स्वरूप चे ए आडोश पाडोश माथी मागी अने चार मुठी पंवा लिया आवे चे तंदुल पंवा एक कर्मना फड़ छे सतकर्म रूपी पंवा जापने प्रभूपा से लेई जाईये छिए बिजू शू लेई जेवाना सुदा माजी ने शरुआत्मा तो पहरे दारोद्वारा आटकाऊ आमावया पछी जारे प्रभू ये भीतर बोलावया चे पोताना सिंगासन पर विराजमान करया चे प्रभूने प्रभू सुदा माजी ने आईश्वर नी महान ताचे भाई जिवात्मा जारे जन्व जन्मांतर नी तपश्चरिया करीने प्रभू पासे पहुंचे चे त्यारे प्रभू जिवात्मा ने पोताना आसन पर वेशाले चे अईश्वर नी करूना चे पछी परमात्मा जिवात्मा वच्चे कोई बेद राखतो नथी इतलुद नहीं प्रभु नीचे बेशते चे जिवात्मानी सेवा करे तपश्चरियानो परिश्रम उतारवो ए प्रभु पोतानो कर्तव्य समझेच भगवान भगतना पक दबावे आ दुनियामा श्री कृष्चन पुरुण पुरुष्वत्तम एना जे वो देव नमले कारण मने जे बापासु स्परशिगव चे ने कृष्चन आ एक मात्र एवो देव चे के एनी जो सेवा करवामा आवे तो ये मालिक नथी रहतो ये तमारो सेवक बनी जाएश आ दुनियामा तमे कोई नी पन सेवा करो ये ले पिलो मालिक बनी बेशे लोग कोनो आज में जे वी क्नमे कोई नी सेवा करो ये सेवा करवालों जे ले चे मालिक बनी बेशे क्रुष्ण एवा छे कि एनी सेवा जे करे क्रुष्ण एना सेवक थे जाए छे पच्छी जो ए भक्त दुखमा होए तो भगवान पोतानों वांक समझे छे भगवान ने थो उस सुदा मा आकली मारी भक्ती करने मैंने गरीब राख्यों मैंने कहीं आप यू नहीं अमारी भूल दुनिया नो एक पण माली के वो लावीन मने बतावो जे पोतानी भूल स्विकार करे क्या रही न करे दुनिया ना मुट्टा भग ना माली को ने सेवक ने सेवक बनाव माज रस छे आ एकज माली के वो छे जे सेवक ने पोतानों माली क बनावे अने पोते एनों सेवक बने छे यह कृष्ण की महानता है तुकाराम ने त्या रसोयो बनी नर्यो छे आ काडियो तुकाराम ना पत्नी बहुँ जगडालो इटला बता जगडालो कही कने कही मुद्धो काडीन जगडा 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 सतत करे संतोना जीवन बहु आकराव है चा हमने हम क्या हमने हुँ तड़ी जा अभ्यास पीट पर बेठान गड़ा मा फुल नहीं माला हुग उन बदा पगे लागे हमना अंतरंग जीवन वांचो तो खबर पड़े सोक्रेटिस नी पत्नी जान्थी पी विचारने सुखे श्वास नो लेवा दे पर सोक्रेटिस एवा ठंडा मगद ना एक प्रसंग छे घ्रिशना इतियास में लखाए लो सोक्रेटिस घरना अंगना में बेठा था शिश्यों साथे वाद करता था एक चर्चा करता सवार्थी शरू करी बपुर्णा साड़ा बार एक वागे जान्थी प्यवदू रसोई ने तयार राख्यों कर जम्वानों टाइम थियो अटले वासन खखड़ा वानी शरू आत करी अंदर सोक्रेटिस तो गिन्यान नी चर्चा में पड़ा एक जम्वानों ने भाद न रहे वात यहीं है कि सोक्रेटिस साम बेठा चे शिश्यों सामें बेठा चे अंदर गुरुद ना पत्नी वासन खखड़ा वता हुए शिश्यों ने देखाए शिश्यों ने संकोच थाए के वे आपने पर सोक्रेटिस यहीं सरस्वातों करेके उठवानों मन न थाए उन्हें कोई गुरुदेव आपना पत्नी बुलावे छे सोक्रेटिस के चिंता न करो पड़े वासन खखड़ा वे तमार जमवानों ते सोक्रेटिस के आपने आपनी चर्चा चालू राखो आपने एम समझू के वादलों नो गलगलाट थाई रियो छे इटली शान्ती थी जान्ती पिए साम्ड़ियो केम असवान न पौर्मा उठीन तमारा माटे रसोई करेन तयार राखो जो तमारे पुरे खाई लो इटला माटे अने तमने वाला दोनों गलगलाट देखाई जो मारे के काम ते होई के नहीं आईकत दंदो ये वासन पकड़ीन क्या हो दे बेसीरो इटली अकड़ाई गई पोते जमील इदो बदा वासनों दोई नाक्याने मेलू पानी हातु ने वासनों दोयारन बदो ए लावी मुने डोल भरी ने से दो सौक्रेडिस उपर नाक्यू आंगना मा बेठाता है शिश्यो तो बिचारा एवा थाई गया के आपनी हाजरी मा गुरुजी ना पत्नी आउवर्तन करे गुरुजी सा थे इमने संकोत्यों सौक्रेडिस के चिंता नहीं करवी वादड़नों गडगडार थाए एटले वरसाद आवेज तुकाराम ना पत्नी बहुँ जगडारू तुकाराम ने भक्तों बदा मडवा आवे संत चरीतर एटले जे आवे ने को जम्वा बेसी जजो जम्वा बेसी जजो पिली पत्नी रसुलामा थी कपड़ कूटी कूटी नके खाशू करण छो मारे कई बीजु काम होई के नहीं मने सवान मक्री आवनों काजे किला जोना आवा नाच बची हूं काई पॉंची नथी वरती मारा थी कहीं थत्तु नथी बदू तु काराम क्या अथ पन तु करे जहू राखेट शुकाम तु आट्टो बदो भारली शुकाम परेद मद मा थे नावन मारे करव तो पड़ेद ने हुआ गरनी मुख्यस्त्री बदू मारे जवाबदारी होई आम होई केम होई तु काराम एक वहत भगवान ने कि दुख प्रभू तारा भगतो तने मलवावे नहीं आथी प्रसार लिधा वगर जाए बिजेद दीव से सवारे सोड़ सत्तर अढ़ार वरश्णी उमर नो कोई जुवान तु काराम ना त्याहा आवियो तु काराम ने जोतो बेसी जियो पजी पास नजीक आविन कहे छे एक विननती करवा आवा छे शुम मने आपने त्या नौकरी मलशे तु काराम के भायों यह वो कही श्रीमंत न थी कि नौकरो राकीश मारी ताकात नहीं पर लो के पगार न थी जोई तो अरे पगार न जोई यह पन जवाबदारी तो करिश्यों है आगर यह कि उं रसोई बहु सारी बनाओ छो तु काराम के पनतने मारे कई तो दे उजे ने तो के कई नहीं छिले जे बच्चिव हशे ने ए हुझा मीश असा आमारो पगार सभार सांज तु काराम के भले भाई मारे आमें समस्या तो छेज घरवाडी ने एज दिवस्थी ए सतरड़ार वरश्णो जुवान तु काराम ना रसोड आमा पे छोड़े जेटला भक्तो आवे जमाड़े तु काराम ने का इम बोलवोई न पड़े क्यालो कॉन जमाड़ माना छेजोईले जमाड़े बे अधी त्रण वाग्या सुधी बदा हरी भक्तो भोजन करे अने छेले जे बच्चिव होए है पोते आरोगी हरी भक्तो तु काराम ने के बुआ आधी पेक्षा आता तुमचे घर ची रसोही खुब चांगली होते पहला करता हवे तमारा घर नी रसोही हमां इटलो बदो फरक पड़ी गयोचे संत तरीके घरना रोजना वेवार मा के बहुत रस न लेता होए त्रण चार मैं ने तुकार हमने खबर पड़ी क्या कशु माँगतोद न थी नोकर होए तो कुग दी उसकें कि मने पैसा inhibग शाक लेवा जो छे मने पैसा आपव मारे दूद लेवा जो छे पैसाyu अहनाज खुटियों चेएंग मसालो कुटियों चेएंग लीम्डों जो ही एक मुर्चु जो ही एक आदु जो ही मागेज नही तो कराम हता नानकडी दुकान ना वेपर हिसाब लखवा बेठा कि पहला जारे पत्नी संभाड़ती नी त्यारे बदो किटलो खर्चो था तो अचोकरों जार थी आवे त्यार थी कोई रसुडा नो एक पैसो खर्चो दे अरी भक्तों नी संख्या वधी भोजन करनाराव नी संख्या वधी भोजन सरस्थवा मांडी उन्हें खर्चा नामे काई नी एको खर्चवार ना पौरमा उठी तुकाराम जना रसुडामा नजर करवा ग्याक जों तो खरवा एकलो आटली बदी रसुई बना वेज के विद रश्टी करी भगवान श्री कृष्ण पोते तुकाराम ना रसुडामा उठाच श्याम अबरना मौरपिच्छन मुगट गुंजानी माला तुकाराम ना रसुडाच दर्शन करया तुकाराम पहुंची गया प्रभु आप प्रभु ये कोई बोल्शो नहीं और रहस्यने रहस्यने माली जो कोई ने खबर ना पढ़ भी जोई जहां सुधी तुकाराम रहा त्यहां सुधी एना रसुडामा आ कृष्ण कनेयो रसुई आ तरीके रहे को कृष्ण निया महान पाचे एनी जे सेवा करें कृष्ण एनो सेवक्ते जाएचि सुधामा जी ये जीवन भरेनी सेवा करीचि प्रमित्र हता ने परिक्षा करी सुधामा जी ने चकास्वा माटे नहीं पन बीजा भक्तों ने प्रेरिणा मले इटला माटे परिक्षा करीच सुधामा ने नहीं जानतों है कर नहीं हो दूसरे भक्तों को प्रेरिणा मिले साथ दिवस रोकाईन पछी जारे चाले तारे वस्त्रों पन ले लिधाचि ते महलमा पेरवा माटे आपया तारे श्मी वस्त्रों ले लंक कारूं रुक्मिनी जिने बहु नवाई लगी प्रभु आउँ करो छो चाले पादू का पी ती पेरवा माटे श्री कृष्ण के छे सुदामा हां कनिया अब पादू का तो तेया पी छे ने हाँ महलमा पेरवा माटे आपी थी अमारा बंटा मुटा महल होईने मा आरस पाने ने मारबल फ्लोरिंग खुला पगे नफ अराए फ्लिप फ्लोप जोई ये पना वे तमे तमारा घरे पाचा जाओ छो उतारता जाओ मारा पादू का हाँ सुदामा एकाडी ना की पादू का रुक्मिनी जी थी सहन न थयू कहे चे प्रभू आपनी लीला अपरम पाहर चे पन कई समझाती न थी अब राह्मन खुला पगे जारे आवे ना पगमा कांटा वाग्याता है कांटा काड़ता अपनी आखमा थी अश्रू निकली आव्याता पादू का तो पहरी जवादो प्रभू श्री कृष्ण कहे चे देवी हुँ जानूं चुमुँ चुम करी दियो चुमु दारू तो मारा भक्तनेना घर सुधी मुक्वा माटे रथ मुकलू पनुन थी मुकलू तो यहनी पादू कापन कड़ावी लवचु काराण नानो हतो खुला पगे गोकुलने व्रजमा गायो चरावी चे मारा चरन थी ए गोकुलने व्रजनी रज पवित्र थै आवनारा हज्जारो वर्ष्यो सुधी लोकोना जीवन पवित्र कर्षे पन देवी द्वारी का नगरी जार्थी वसावी चे सुवर्णमाई द्वारी का अढड़क संपत्ती चे आपने त्या हुँ जानू छु किया संपत्ती नी खोटी असर आपनी त्रीजी ने चौथी पेडी ने थवानी चे हमेशा तमें जो जो प्रत्येक परिवार मां के समाज मां एक पेडी ये भी होई चे के जैने महनत करी परसेवो पाड़ीन संपत्ती उपारजन करी चे एने एक एक पाईनू मुल्य होई चे बीजी पेडी आवे छे जणे वडीलों साथे खबे-खबा मिलावी ने महनत करी छे यहने वडीलोंने महनत करता जो यहाने अडार 20 वर्षे पोते पने मा जोडाई गया छे ए पेडी ने पन संपत्तिनु महत्व खबर होई छे पण त्रीजी अने खास करें चोथी पेड़ी जे आवे इस सिद्धा एर कंडिशन कैबिन माद बेठाच येने मेहनत करी नथी पुर्शार्थ करें नथी पर सेवो पाड़ें नथी ए पेड़ी पर संपत्ती नी खोटी असरो तरत थाईश श्री कृष्ण केछे मारी द्वारी काना यादवोनी चोथी पेड़ी आरिते थशे अने एमने जो बचाववा होए कृष्ण केछे हूँ पोते नहीं बचावी शकू एना माँ टेकज उपाए छे अज्ञानी अने पवित्र ब्राम्हन जो मारा द्वारी का मा खुला अपगे चाले एना चरण थी मारा द्वारी का नी रज पवित्र थाई तो कदाच मारी आवनारी पेडियो मा धर्मना संसकाल टके वाला भक्तो पाँच जार वरष पहला नी श्री कृष्टन नी आवानी आजे पन आपने आचरण मा उतारवा जे वीच मेहनत बहुज करिये छी आपने पगवाननी कृपाथी संपत्ती पन कमाया सुखी थया आपने पापनारी आवनारी पेडियो मा जो धर्मने संसकृति ना मुल्यों साचववा होई तो कोई जञानी विद्वान ब्राम्हन ने गुरु तरीके स्विकारी एनी सेवा कर जो तो आवनारी पेडियो सुधी धर्मने संसकार टक्षे धर्मो रक्षती रक्षितह सुत्रचे शास्त्रणू आपने जो धर्मने साच्वीशू तो ए धर्म आपनी रक्षा करशी गणारो के वी दलील करे आपने धर्मने साच्वीश परची धर्म आपने शू साच्वानू आपने धर्मने साचविए तो धर्म आपने साचविए रक्षित धर्म रक्षती उम्मेशा एक बहुँ सादू द्रश्टांत आपुछे लोकीक द्रश्टांत मारी पेडी माई उवा तू अजीपन कदा छशे गणा अरिया बेठा छे डाया लोको उन्हें वड़ी लोग कहता के बेठा आपड़ा पाकिट माँ एक मोटी नोट एवी राखिए इमर्जन्सी माँ काम लगे ना ना था तारे सोनी नोट मोटी खेवा दी गड़ी वाले इन मुकी राखिए होई अजीवा लोको कदा छशे के पांसो के हजार नी एक नोट गड़ी करिन पाकिट माँ मुकी राखिए होई इन नोट वापरवानी नहीं इमर्जन्सी माँ वापराए भगवान नी कुरुपा होई कोई दी इमर्जन्सी आवे नहीं वर्षो सुधी एक पांसो के हजार नी नोट एम नहीं इमपड़ी होई पाकिट माँ कितला लोकों ने आवी आदा छिजरा हाथ उपर कर्शो प्लीज कितला बदा मुँ जारे पाकिट राखतो त्यारे राखतो अवे तो विचार करो एक पांसो के हजार नी नोट पर जो तमने आटलो भरो सोचे अवे ए नोट वाज वापर ही तो कितली सेली छे हजार वापर वाज तो इतला सेला बाजू वड़ा थे शरत लगाड़ो आजे व्यास्पीट पर थी भाई जमनी बाजू थी उतरशेक डाबे बाजू थी लगाव हजार नी शेलू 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 चे पने ये जो आपने साच्वी राखिये तो मुश्केली माखना मावश एक हजार नी नोट पर जो आपने आटलो भरो सो होई तो हजारो वरश्यों थी चाली आउता धर्म पर आपने श्रद्धा न थी इश्वर ना वाक्यों पर श्रद्धा न थी कि आपने जो धर्मने साच्वी शू तो धर्म आपने साच्वी शे सुदामानी कथा मनें तमने ये सुच्वे शे मने धर्मने साच्वे संतो गिन्यानी विद्वान महापरुष आपनी द्वार का एटले आपनु घर ने आपनु राज क्यों है तमारा घरमा संतो ना पगला पड़ता रे जोजो यहमनी चरन रज पड़ती रे जोजो तो आउनारी पेडियो टक्ष बाकी आ समय वोछे सामा प्रवाहे तरवान राक्ष सी विचारो समाज मा इटला बधा मारीन तमारी युवा पेडिने गसी जवा मत एक शनमा मगत फिर भी ना खेश एक शनमा अने आपने दाए का आपनी वर्षोनी महनत एक शनमा मगत फरी पंदर सोड सत्तर वरष नी उमर जाँ थाई ने कोई खोटो बटकाई गयो किटलू सावधान रहू पड़ेश आजे वडीलो ने मुटो जों विश्व भर्मा फरू छुबाई कोई चिंता न थी वडीलो ने पोता नी तब्यत नी चिंता न थी काणके जागरूती आभी गईश खावाप यहां ध्यान राखता थाई गया कि 40-45 थाई ने एटले तेल मसाला ओछा करी नाखो मिठाई ओछी करी नाखो जिम मा जवा मांडो प्लानेट नाइन मा अवेरनेस आभी गई जागरूती आभी गईशे भाई तब यह अतनी बहु चिंता न थी ने कदाच होई तो मेडिकल साइन्स पने इतलू आगर वधिव चेमने खबर छे के तरत डाइगनाइस थाई जशे फटाफट काम थाई जशे कैमेरा नाखी ने आम फट देन काडी नर्दा दाड़ा मा तो गेर जाओ पाचा पहला वड़ी लोन बहु चिंता थी तब यह थाच अवे बहु चिंता न थी कांके अवेरनेस संपत्ति नी चिंता न थी कांके बद्दाड आया थी के अध मैनेजमेंट सरस्क रेच पईसो कमाई तो एनों इन्वेश्मेंट आते बधु योग्यरिते करता जाए केवे तेजी मंदी आवे तो आपने फरक न पड़े आवे नहीं जे अत्यारे जे प्रवड़ावस्था माँ छे 40 प्लस माँ जे लोकों छे यहने नथी तब्यत नी बहु चिंता नथी संपत्ति नी बहु चिंता यहने एकज चिंता दिवस रात कोरी खाई छे आपना छोकरा हो नूशु था शे नवी पेड़ी नूशु था शे निना माट एकज रस्तो भाई सत्संग कुछी जो यह यह बेठेला 40, 45, 40 नी उमर ना छे बात सही है बै अत्यारे जे कराच सित्यर, 45, 30 ने शीन आशने एमने पैसा नी चिंता हाती एमने तबियत नी चिंता हाती कराच पर हवे नी जे पेड़ी चे ने बूनती चिंता यहने एकज चिंता चे अमारा टीनेजर्स, अमारी नवी पेड़ी, अमारा छुकराओ योग्यमार्गे रह शे अनि जे यहां महनत करी छे एने संभाड़ शे आगल वधारे तो तो बहुर आजी थाईये पर एटलीस जे छे ही संभाड़ शे जुनी पेड़ीना वडीलोंने अपेक्षा पना अती कि आपना छुकराओ आपना माटे कमा आया आपना माटे कही करे आ पेड़ी छे नने एपण चिंता न थी एने पोतानू आयो जन करी राख्यों जे छोकरा एक रूपियों नहीं आपे तो कही माचिंता ने उल्टा आमें दैशू, सीधा रो ने टले घणू आमें दैशू अवे नहीं जे पेड़ी छेने भाई वो विलक्षन स्थिती मा दी पने इने माट एक ज़ वात को सत्संग एक मात्र रस्त ज़े बगवान कृष्ण बता दे सुदामा की कथा आधुनिक युग में इस अर्थ में समझ नी बाकी पहुआ तो बहु खादा जी माट जी हूँ आविन पोटली हूँ आपी जाए ए माड़ी पोटली तू राग चेवड़ो बना विन गेर खा कब तक ये पकड़ के रहोगे तू समय बदलाए छे नवा अर्थो स्वीकारो अने ए प्रमाने आचरण मा मुको जो गिनाने विद्वान संतों नो आचरण नहीं करो ये नि सेवा नहीं करो गम्मे देटला पोटली आप शो काई नहीं था भाई कुछ नहीं होगा महापुरुश्य की से दशम असकंदने वंदन करू अग्यारम असकंद मुक्ती लिला अनुसंधान लोच उसी दुज समय नो अभाव छे टले अग्यारम असकंदना पहला अध्या मैं यदु मुशना नाश्णी कथानी शरुआत करी पचि बिजा अध्यायती निमी राजाना सत्रमा नव योगेश्वर उपधार्या एनी कथा एमा चोथा योगेश्वर नू नाम छे प्रबुद्ध योगेश्वर सुदामानी कथा मा थी जनुसंधान सिद्धु लोचु प्रबुद्ध योगेश्वर जी कह छे के कर्मन्या रभमानानाम दुखहत्याई सुखायच पश्येत पाकविपर्यासम मिथूनी चारिनाम दुणाम सुंसारना मुट्टा भागना लोको मुट्टानी बद्धा जो लोको जे कर्म करेचे कर्मना हेतु बेच दुखहत्याई अने सुखाय स्विकार कर रूपर शापने अपने अत्लिवधी मेहनत करिये दिवस रात काम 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 करता रही है शेना माटे बेहे तुछे एक दुख ओचू थाए अने भी जू सुख वदे पान थाई छे वू के दुख ओचू था तू न थी अने सुख धारिये छे प्रमाणे आउतू न थी कमाल छे अखी जिनगी प्रहत्न करया चे ता नहीं सवारना दस ने सवादस नी वच्चे वीटी स्टेशन पर जे लोकल ट्रेनों माथी माल उथला तो है ने खड़का तो है मानस थुड़ा क्या माल अचके वाई ने जेवजी ते जतावे दर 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 करी ने ठलवाए माल एमाना को कि एक नंगने पकड़ी ने जुवान देखाए वो यहने पुछो उम्मर के लिए तो कि 20 वरस शुकाम दोड़े छे तो कि नहीं जवाद हो मने टाइए अरे भाई तु जवाब आप शुकाम दोड़े छे क्या जवाई तो कि ऑफिस जवाई शुकाम अरे काम चे मारे जवाब छे शुकाम नौकरी करवी छे पैसा कमाऊ शुकाम पैसा कमाऊ चे मारा फैमिली नी रिक्वार्मेंट छे शुकाम जवाई वाई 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 पुछता जशो तो अंते नोजवाब आप शे सुखी थाऊ जवाई इसलिए सब लोग दाड रहें एना पासे थे नूँ नाम, एड्रेस, टेलीफोन नंबर लई लो बदू याद राखो दस वरस जवादो और पछी एने पूछो अग भाई तुमने दस वरस पहला मड़े उतो विटी स्टेशने सुखी थावा माटे तू दोड़तो तो थाई गयो सुखी दस वरस माई तो क तेर वर्षे थायो, नहीं, कमाल छे, पचास वरस सुरी तू दोड़तो रेयो महनत करी और तो नहीं सुख न मली, नहीं, तो बच्छी सुख जीवू कहीं छे के नहीं, कैमने मत बदा दोड़ा करी ये छे, जानजवाना जड़नी पाछो, सुख छे तो खरू ना नहीं कमली छे, इसलिए तो नहीं कहेंगे सुख नहीं है, तो सुख टकतू न थी, नहीं भी जो ये छे, वो सुख मलतू न थी, शुकर वो, प्रभुद्ध योगेश्वर्जी कहे छे, तस्माद गुरुम प्रपद्येत, जिग्न्यासु श्रेय उत्तमं, शाब्दे परेच निश्नातं, ब्रह्मन्यो पश्रमा श्रयं, तस्माद गुरुम प्रपद्येत, इटला माटे गुरुना शरने जवू, जिग्न्यासु श्रेय उत्तमं, जिग्न्यासु शे, जिने उत्तम श्रेय नी जिग्न्यासाचे, परमकल्यान नी जिग्न्यासाचे, एने गुरुना शरने जवू, गुरु केवा हो जो ये, शाब्दे परेच निश्नातं, गुरु दे विवा होए, कि जिग्न्यो शब्द इमात्र जीवती न बोलता हुए जीवन माती बोलता हुए जी शब्दने जीवन नी अनुभवनी एरण पर जने चकासी जोयोचे इवा सद्गुरु ने शरने जवुँ तत्रभागवतान धरमान शिक्षिद गुरुवात्म दै वता हुए गुरु पन के वा हुए जी पोताना घरनो रस्तो न बताड़े तो भागवता धरमोनो ज्ञान करावे केने भक्त क्यम बनावोते शिक्वे गुरुनु काम इतलु छे के भक्तनो हाथ पकड़ी भगवान ना चरणों मा पहुचाड़ी अने पोते निकड़ी जओ भारतिय संस्कृति कोई दिय सेम न थी कहती के गुरु साथे बंदन उबा करो समगर विश्व मा तमने एकज गुरु भारतिय संस्कृति मा वाण शे जार एक गुरु कह छे के शरीर तरीके मने भुली जजो पड़ में जे ग्ञान आप युचे ने याद रख जो मने भुली जजो कहवावाडो गुरु केवड भारतिय संस्कृति मा तायो what I have taught is important me as an individual is not important तई तिरी ये उपनिश्रत नी शिक्षा वल्ली मा गुरु कह छे जार तिने जार एसनातक थयो तो आवे जा तू संसार मा पाच्छो शिष्य जवान थी मात तो उन्हीं जाओ गुरु कह छे जा अवे मने छोड ताने मारे जे आपपानों ते में ताना आपी दितू अवे मने भुली जा तारी जवाबदारियों नी भाव शिष्य केछे पन गुरु देव तमे हता तों तमने वारम वारबदू पुछी शकू छू तरत मने मार्गदर्शन मले छे अब जो मारी नजीक मा नहीं होने मने प्रशन थशे तू कोने पुछीश गुरु केछे तू जया रहतो है शने तेया आजू बाजू मावा सात्वीक संतो महापुरुशो ताने अवश्य मलशे ए महापुरुशो माँ तू मारू दर्शन करजे अने ए महापुरुषो तने मारगदर्शन आपे ए रस्ते चाल जे अई याँ आवे इटले मारी पासेज रेन आवे खबरदार भी जापासे ग्योनी तने पाप लाक्षें तने दो आवी धमक्यों गुरु आपे अरे जा तु जाँ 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 श्ते तने मारगदर्शन प्राप्त था शे शिश्य स्वाभावी करीते के पन गुरु देव आपनी पासे चे मने बिजय क्या थी मर्शे बिजय बदा आपना जेवा न थी गुरु के कोई एक व्यक्ति बिजय जेवो होयत नहीं है तो परमात्मानिक रुपा छे दरेक जुदा जुदा होए कदाच तारे स्थानिक रहेला व्यक्ति मा कोई दोश होए तो एक दोश तू भुली जजे एतने सारू के छे एनोत तु स्वीकार करी एने गुरु तरीके मान जे तही तेरी उपनिशदने शिक्षा वल्ली मास पश्टवात हो जे लोगो क्या क्या दोड़ा दोड़ करता है शुकाम दोड़ा दोड़ करो जबाई आप जहां रहते हो वहीं आसपास में देखो कई संत चरीत्र वहां उपस्तित होंगे कई दोड़ा दोड़ करोणी जरूरत न थी सात्रिक्ता सब जगह है त्यारबाद करभाजन योगेश्वर जी अपन बहुस रस्वात करेचे मनुष्यो केवा सत्युगना मनुष्यो केवा सत्युगना भगवान केवा चारे युगना वर्णन कर्यू नौमा योगेश्वर करभाजन जी कहेचे के कृतम्त्रेता द्वापरंच कलिरित्ये शुके शवह नाना वरना भिदाकारो नाने वविधिने ज्यते सत्युग मां भगवान ना श्री विग्रह नो भगवानी मुर्ती नो भगवाना स्वरूप नो वरन एटले के रंग होई छे श्वेत सत्युग मां भगवान ने चार भुजा श्री पर जटा होई श्री अने सत्युग मां भगवान वलकलनू वस्त्रत दारण करे श्रुष्णांजन काडा मुरुगनू चर्म यग्नो पवीत रुदराक्षनी माला दंडने कमंडर धारन करे श्रुष्णांजन सत्युगना मनुष्योपन केवा शान्त होई परसपर वहर न होई एक बिजाना हीतनी वाद करे अने समदर्शी होई बद्दामा समान रुपे परमात्मानो दर्शन करे अने तेथी एलोको बहुँ सरणता थी इंद्रियोंने मनने वश्मा करी ध्यान रुपे तपस्या थी परमात्मानी आराधना करे श्रुष्णांजन आ सत्युगनो वर्णन त्रेता युगमा भगवानना श्री विग्रह भगवाननी मुर्तिनो वर्णन चे लाल प्रभुन स्वरूप लाल चे त्रेता युगमा चार भुजाओ कटि भाग मां त्रण मेखला धारण करे श्रुष्णांजन पर त्रेता युग मा आवे ने भगवान ना केश सोनेरी रंगना थे जाईच जो सत्युग मा जटा हाती त्रेता युग मा भगवान ना केश सोनेरी रंगना थाईच अने वेद प्रदिपादित यग्नना रूप मा रही ने यग्नो वै विश्णों यगनस्वरूपे रही औने प्रभु स्रुक्ष रुवा वगरे यगनना जे पात्रों छे ए दारण करेश ए वक्षतना मनुष्यो धर्ममा बहु निष्ठा राखे वेदनू अध्यायन अध्यापन करे औने वेदत रही द्वारा भगवाननी आराधना करेश द्वापर युगमा भगवाननो स्वरुप श्याम थाईच सावला होता है पितांबर शंक चक्र गदा वगरे धारण करेश द्वापर युगमा ठाकोर जीना वक्षस्थल पर श्री वत्सनु चिन्ना होईच अध्वापर युगने निशानीच कौस्तुब मनी धारण करेश द्वापर युगमा एक बिजूपण चे जोलोको निरंतर सत्संक रहेच मने खबर शे ब्रुगुलता ब्रुगुरुशी ये ठाकोर जीना चाती मा पाद प्रहार करेश ए निशानीच पन द्वापर युगना ठाकोर जीमा होई ए चिन्ह ब्रुगुलता धारण करेश द्वापर युगना मनुष्यो स्तुती द्वारा प्रभुनी आराधना करेश कलियुगमा भगवाननों स्वरूप छे कृष्ण वरन चर्चा आपने करी गया चीए कृष्ण वरन क्यो वरना निलम मनी जेव पन कांती युक्त निलम मनी होई ने तेज तेज जमाधी प्रगण ततु होई ये वो प्रगवाननों स्वरूप होईश कलियुगमा नामारचन द्वारा प्रमात्मानी आराधना थाईश प्रभुनु नाम लोबस भावपुर्वक अने सत्संग द्वारा प्रभुनी आराधना थाईश त्यार पछी जी गुरुनों महिमानी बाद चाली अवधूतना 24 गुरुवनु वरनन करिऊ छे मैंने कथाव मैना विश्य बाद करी छे सत्वरज तम त्रण गुणों वरनन करिऊ प्रश्न आजे नानकडो आवे तो छेल्ले नी वाद करिए आश्रोता पन जो उपस्तित होई तो उगाथा है पुजिश्टी वुपेंद्र भाई सादर प्रणाम आपना पूजा घरमा कया कया देव राखवा जोई है छे उपस्तिता प्रश्न पुजनार भाई के बेन हनुमान जी नी मूर्ती राखी शकाए शंकर भगवाननु लिंग होई तो साथे मूर्ती पन राखी शकाए गनपती बापा जमनी सुनना ने नट्रादनी मुद्रामा होई तो राखी शकाए जनाव वाक रुपा कर्श्च आपनी पवित्रवानी नो लाब मले चने अम्मेशा मलतो रहे एवी महेच्छा साते लिखी तान एक शुरोता ना प्रणाम कौन छे आ शुरोता होई तो जवाब आप यह नहीं तो जरूर नो थी तो जवादो के जाना होई शाना भी शे किन तारियो पड़ी छे मले चने शुरोता कौन छे केला लोगोने आ प्रश्णविश्य जिग्नियासा छे टुंक मां काऊं श्रिमत भागवत ना अधारे अग्यारमास कन ना अधारे के भी मुर्ती राखवी शुँ करवू कहुँ के मुर्ती आठ प्रकारनी होई छे शैली दारूमै लोही लेप्या लेख्या चसैकती मनोमै मनीमै प्रतिमा अष्ट विधा स्मृता अष्ट विधा प्रतिमा आठ प्रकारनी मुर्ती शैली पत्थर मासी बनेली मुर्ती होई दारूमै लाकड़ा मासी बनावेली मुर्ती होई लोही धातूनी बनावेली होई लोही ओ डतले आम तो लोह खण पण धातूनी बनावेली होई लेप्या माटी माहटी बनावेली होई लेख्या चंदन वागति बनावी होई तो जुछ जओ अख़दे ब्रामणों पांदळा उपर खास करेंए लिए उपर यंत्र बनावे चंदन थी यह ना करता विश्षेश काउँ घरमा लगना प्रसंग होई ने हवेखबन यह रहुचे कि नहीं पर घरमा लगना प्रसंग होई त्यारे गोत्रज बनावे अन्य यह खते दिवाल उपर साथ चानला ने उबदू कहीं करें साथिया ने करेंमूरतियाँ यह पर्छि रूनी कहीं पूनी ने करें यह माला बनावा होती छे परम्परा अवेखन लगनों में चल्वान रहो ने करे शाजी काऊ अब अवेखता हुचों अथ वाडि मां था जले वाडि मां तईयार होईन pię ओईल पेंट थी बनाव ताश्ट बबजी याद पुर्वाश्रम मा हूँ जो ही वो शे आपे गाए हाँ हजी होई छे इने के वाए लेख्या च सईकती सईकती ले चित्रम आई हजे दर्शन करवाऊं के हो तो स्वामी नायन मंदिर मां तो त्या हरी मंदिर हरी मंदिर मां जे मूर्थी कई शैली न थी अथरनी मूर्थी न थी पाण सईकती चित्रस्वरूप्छ ते मनो मै वालू का मै वनो मै वनमाथी थाए मनी मै मनी माथी बने अमना आमना बूब क्रिस्टल ना गणपती आवे के प्रेश्यस टोन होई ने फिलो लाल पत्थर माथी गणपती कोरल कोरल माथी बनावे कोरल माथी के गणपती विला लाल पत्थर माथी बनाजे नंग होई जा जाती है मनी मैं मुर्ती हो आश्टर प्रकारनी मुर्ती छे चला चलेती द्विधा प्रतिष्ठा जीव मंदिरं बे प्रकारनी प्रतिष्ठा थाई छे चल अने अचल प्रतिष्ठा जारे रेता हो ये गर्मा जे आप मुर्ती हो राखो छे औने प्रतिष्ठा वो न करो तो तमने बंधन ओछाँच काँके अचल प्रतिष्ठा माँ खुब बंधन छे चल प्रतिष्ठा कऱई दिवो सो एक सरखात वा रेता न थी बे बेड्रूम नो फ्लेट जारे आपने लिए अंचार तो था एक आहाहाहाहा वी हव अराइवड बे बेड्रूम नो फ्लेट थे ग्यों आपने चाली मा रेता था सिंगल रूम में मा थे पने एक दसको भी जो भगवान सारो करे अने बे बेड्रूम ना फ्लेट मा थी तमें सिद्धा पांच बेड्रूम ना पेंटा हुस मा जता रो अवे बेड्रूम मा जे भगवान नी मुर्ती नी तमें प्रान प्रतिष्ठा करी हूं कर्शुन तो आजना युगने प्रामाने कऊ बने त्यां सुधी अचल प्रतिष्ठा नहीं करता चल प्रतिष्ठा कर जो के जारे आपने ठाकोर जीने पद्राविन भी जे जवू होई तेरे आपने जईश्ची जेटला बंधन वदार्श येटला वहम वदारवाला लोको तमारी आजु बाजु आवी जाश्चे निथर अंधश्रत दाओ फेलावा वालाई तो आखी गेंग नी गेंग ओ फरेस भाई तमारी भक्ती ने तो वधारवानी बाजुए रही अंदश्रद्दाव वधार्या करश आम नहीं करऊ तो आम थाए ने आम नहीं करऊ तो आम थाए इतलो मुझाई जाए मानास इतलो डरी जाए एक वस्तु याद राग जो भगवाने चुखु कहुचे भगवद गीतामा पत्रम पुष्पम फलं तोयम योमे भक्त्या प्रयच्चती तदहम भक्त्य परतम अश्नामि प्रयतात्म भगवान कर्मकांड नो भुख्यो न थी एक मिदा कर्मकांड येटले ब्रामणों जे करावे छे कर्मकांड नहीं कर्मकांड ये टेक्नीकालीटीज दुद्नी वाद की आम मुकी साकर्नी वाद की आबाजु मुकी पेलू आम करिऊ पछी आने आम थयू नो करिऊ तो आम लाएगे आने क्यवाय कर्मकाण इटेक्निकालिटीज नो भुख्यो नथी बगवान भावना नो भुख्यो छे बगवान लागणी नो उन तो आपनी वात करू भाई कोई ग्यक्ति ने तमें जुओ अने लागे कि आने आपना माटे खरे खरो प्रेम छे साची लागणी छे तो एक एकाद वस्तू कदा भूल करे तो आपने उदारता थी छोड़ी दिये कि नी आपने हम कहिए खबरदार केम तिहाम करिऊ चलू वोरे जा वे डंडा फटकारू छे वे आपने तो सामान्य मनुष्यों छिए आपनी उदारता पन केटली पना तो ठाकोर जी भगवान साक्षा दुनिया नो धनी यहनी उदारता दरिया जेवी यह रदही नो जो प्रेम जुए यह रदही नी लागणी जुए तो कई तमने डंडा फटकारवा उभो न थी माँ छे करुणानू रदाए माँ कदी दिकरान सजाओ करवा बेसे मायम भी जार करे जो तजरा जो चुशू भूल करे छे जो तावी भूल जो आओ भूल करी पटाँ आमाटे माँ होए क्या रही ने इश्वर आपनी माँ छे इश्वर आपनो बाप छे वण हाँ हाँ आने छटक बारी तरीके उप्योग नहीं करता ये पन कई दोस पश्टता भाव विशुद्ध राखो आने पछीते तमें जे लाड लड़ाव श्वर चल चे किटली मुर्तियों राखवी शू करवूं चुक्खू करवूं छे कि मुर्तिनी जारे प्रतिश्टा करते रहे गायत्री मंत्र थी येनु अभी मंत्रन कर जो गायत्र्या भी मंत्र येत भागवज्जी मा चुक्खू लख्यूं छे पाँच प्रकार्नी मुर्तियों घर्मा राखवी पंचायतन पूजा मैं फिर फिर से कहता हूँ मैं भागवत जी के आदार पर बोल रहा हूँ घरमा भागवत जी नो ग्रंथ राग जो न राख्यो होई तो हवे ले जो अने अग्यारमा सकन्ना सत्याविस्मा ध्यायनो अगंत्रिश मोश्लोक दुरगाम विनायकं व्यासं विश्वक सेनं गुरुन सुरान स्वेश्वे स्थाने त्वभिमुखान पूजयत प्रोक्षणा दिभे पंच देवनी स्थापना करवीने आउपदेश भगवान कृष्ण पोते करी रहाच आपने क्यों क्यों शिक्वाड़ामा आवेचें क्यों क्यों डरावामा आवेचें यह कज भगवान राखवानान बिजा नहीं राखवानान नहीं तो आम थाएने बिजाने काढोन आनेज राखोने क्यों क्यों लोको आवीन आपने शिक्वाड़ी जाईचें वहें आप ने पाके आइवा भोड़ा कि बुढु मानी ऐजए चशें, आपने कदी भागवाच जी खोली मांचें , आपने कदी शास्त्र खोली मांचें , ग्रंथ मा बताओ। मैं रखात्जू बताओ, हजहरो वर्षो जुना प्रमानित ग्रंथों मा बताओ। अपना मंदिर मां गणेश जी चे अलमांदी में जोया बाब जोया दर्शन करें दुरगाम सौथी पहलू कयो देवी ने राखो मा दुरगा मा जगदंबा गर्मा होवाज जोये अथवा तो आपनी कुल देवी जे होय तो मां छे जेने लिधे आपने आसंसार मा आविये लोको एनेज बार कड़ावे दुरगाम विना यकम गणेश जी ने घरमा राखो विग्नहरता छे गणेश जी जेना घरमा गणेश जीनू स्थापन नती जेना घरमा गणेश जी नी मुर्ती नती जेना घरमा गणेश जी नी पुजा नती खास करने कलियुग मा तो खास कयो कलव चंडी विनायकव कलियुग मा चंडी एतले मा देवी अने विनाय गणपती आबने नी पुजा विशेश उपयोगीच जिना घरमा गणेश जी नी पूजा नीव ने घरमा तमें जो जो ननी ननी काम में इतला विग्णो आउता होई एनु कोई काम सिधु ना उत्रे गणेश जी नुश्रूप व्यासम गुरुन उस्थान राखो जेना प्रत्य तमने आदर होए एक गुरुनुस्थान पुजामराख हो जेनी पासे लिए तमने कहीं पाम्या हो जिवननी दिशाप राप्त था ही होए गुरुनुस्थान दुरगाम विनायकं व्यासं विश्वक्सेनम एले विश्णुनुस्थान कोई पन स्वरुप विश्णुना विश्णुना थे इतला बदा स्वरुप हरीतारा छे हजार नाम कया नामे लखवेक्नुस्थान जे स्वरुप प्रत्य तमने इश्ट भाव जागे बगवान वामन चे राम चन्द्र चे कुर्ष्ण पृत्यem और बाल भ्रुष्ण रधा कुर्ष्ण कितला भ्दा स्वरू पुल्च जे तमने इष्ठ होई तमने बाल भ्रुष्ण प्रत्या नुराग चे बाल भ्रुष्ण ने पद राव अवश्य राखो तो दुरगाम, विनायकम, व्यासम, विश्ण पची अने बिजाबदा दे, इले एक पची देव अपने करने तका है सुर्य ने राखो शीवत अत्व ने राखो शीवत अत्व कल्यान कारीश भोडो नाथ जहां सुधी कामनाओनू दहन नहीं था जहां सुधी भक्ती वच्षेकें शीवनी पुजा घरमा होविज्जोईए आज एक जणे पुछो छे नमस्षिवाय मंत्रनो अर्थ पुजी भाई श्री शतशत नमन आपे जप माटेनू महत्व बताविऊ तो मारा इश्टदेव महादेव छे ओम नमस्षिवाय नो अर्थ कहवानिक रुपा कर्शो आपना अशिर्वाध्थी जपनो संकल्प कर्यो छे तो आपना अशिर्वाधनिक रुपा कर्शो छे नमस्षिवाय नो मंत्र कोने पुछो जा प्रश्षो किम खुआ ही जाज़ा सवाल पुछो वड़ाओं शीवत अत्वन अर्थ छे कल्यान में जगतनी जे कल्यान में शक्ती छे इन्हे आपने नमस्कार करिये छे ओम नमस्षिवाय जहाँ आपने कल्यान में प्रवृत्ती थती होई समाद माद जे कोई करती होई जे रिते थती होई एन्हे आपनो साथ एन्हे आपनो सहकार ओम नमस्षिवाय पंचायत अन्पुजानों आ महिमा बतावयो एक वस्तु कव इश्वर्नों महिमा सच्वाय एर इतनी मुर्तियों राग्जो गणी वखते लोगो आपने तने खास करें गणेशोत सवत दर्मियान मुटे भागे बुदुसरास होई जे पन किटलिक जिग्याए क्रिकेट ड्रम ता गणपती बतावे किटलिक जिग्याए गिटार वगाडता गणपती होई आयोग्यन नथी I will never permit you to put such idols in your temple अपना गमे तेवा मोडाचीतरीन कोई मुके तो गमे आपने काल्टून वाड़ाव करें गमे दे के चरीर गमे तेवा दोरीन बजी उपर आपनों फोटो मुकी देद गमे आपने अथो भगवान चे तो भगवान ने तमें आविरितना रमतो न करी शेको येनी प्रतिष्ठा वगवाननु गवरव ए स्वरूपनु आदर्रे एविरितनु हो जोईए अग्यारमा सकंदना अंतमा यदु मौशना नाशनी कथा करी बारमा सकंदनी शरुवात्मा कलियुगना लक्षनों वरणव्याच अनि त्यारबाज शुकदेव जी सावधान करेचे राजन परिक्षित हवे आप पुर्ण स्वस्थन एकाग्र थाओ तमे हवे शरीर तजवानाच साथ दिवस्थी श्रीमद भागवत्नी कथान उष्टवण करीने तमे पन भगवन में थायाचो परमात्मा के स्वरूप को रुधाय में स्थीर करो राजन और कुछ सुनने की इच्छा है शुकदेव जी ने जब ये प्रश्ण किया परिक्षित साथ दिन से एक आसन पर बैठ कर परमात्मा की कथा का श्रवन करते थे विनम्र रूप से आकर के शुकदेव जी के चरणों में वंदन किये हैं गुरुदेव आपे मने परम गिन्यान नू दान करियो छे मलागे छे आपे मने जाने भगवान अज आपी दिधो छे आउपदेश सांवडी ने आ साथ दिवस्तन अनुभव करी मारा रुदैमा जे अत्यारे आनंद उभराई रहो छे एक संतोशनी लागणी प्रस्री रही छे यही परमात्मा का स्वरूप है यही परमात्मा की कृपा है मारी कोई इच्छा अधूरी रही नथी हवे तक्षक नाग तोश्यू साक्षात यमराज आवी न उभारे तोई हूं डरवानो नथी कारण तक्षक करडशे एत्वा पंचभवतीक देहने करडशे आ शरीर तो जन्म पहला पंणो तू अने मृत्यू पच्छी पंण नहीं हौई हूं शरीर न थी हूं तो आत्मा छूं आत्मा अजर छे अमर छे नित्य छे शाश्वत छे सनातं छे ध्यानस्थ थया छे परिक्षित रजय मा परमात्माना स्वरूपने स्थीर करियू योग मार्गती एक एक इंद्रियना द्वार बंद करता गया प्राण ने ब्रह्मरंद्र सुधी लावी महा प्राण मा विलीन करया तक्षक आवीने करडवेना जहरनी असरे थाई के परिक्षित नो पंच भवतिक दे जो जोता मा बढ़ीने भस्मी भूत थयो पड़ेनो आत्मा तो क्या दिव्य एवा ग्रंथना उपक्र में भगवद विचार नी चर्चा आपने करी रहाता एक कज स्पष्टता मारा मनमा हती के मारी सनमुख जे विशार श्रोता समुदाई चे एना जन्म जन्मान तरना करमना बंधन केम डिला थाई एना मनमा थी अंदश्रदा वहेम कूरिवाजो खोटी रूडियो खोटी परंपराउ जे गुसी गई चे सत्संगना नामे समादनी अंदर एक एम दूर थाई एना चित्तमा जन्यान नो प्रकाश के विटे थाई एनु रदः के विटे पवित्र बने औने पवित्र बनेला रदः मा ठाकोर्जी के विटे स्थीर थाई आ एक मात्र विचार थी कथानू वरनन करिश दिव्य एवा श्रिमद भागवत ग्रंथ ना प्रतम सकंदमा व्यास जी नी व्यता नारजी ये व्यास महर्षी ने प्रेणा आपी भगवत प्रीती पराण ग्रंथ लखवानी अने नारब बाद व्यास महर्शी ये श्रिमद भागवत ग्रंत ना आलेखन नो आरंब करयो परिक्षित ना जन्मनी कथा आवी परिक्षित नु राज्य समाधी मा बेठेला तपस्वी रुशी ने डिस्टर्ब करवानो नीज प्रयास परिक्षिते करयो रुशी पुत्र नो शाप मड़ेो गंगा जी ना तटे पहुँचया छे तिया शुकदेव जी नो आगमन थयो व्यास पीट पर शुकदेव जी ने बिराजमान करया बराबर सामे आसन लेईने परिक्षिते पुछिव बाब जी मने मारू मृत्य उस पश्ट देखाये छे जेनू मृत्यू निश्चीत होई एने शुकर्वू जोईए विजास कंदती शुकदेव जी एगनाना मृत वरिष्टी नो आराम्ब करयो मृत्यू की तैयारी कैसे की जाती है वो बताया है चतुष्लो की भागवत का वरणन किया त्रिजोस कंदनो आरम जे संजोग मा महाभारत नो युद्ध थायो तुए नाथी थायो त्यारबाद वराह अवतार भगवान विश्णुए वराह अवतार लईने पृत्वी ने उद्धार करयो ए पृत्वी उपर मनुवने शत्रुपानो वहुश्वसयो करदम देवुती ना ग्रहस्थाश्टमनो वरणन करयो नवधा भक्ती रुपी नव पुत्रियो अने जिन्याना वतार भगवान कपिलनो प्रागट्य थायो भगवान कपिले मा देव हुती ने सांख्य शास्त्र नो उपदेश करयो चुश्व चतुर्थ स्कंदना प्रथम ध्यायमा दत्त प्रादुर्भाव नी कथा कही त्यारबाद सती चरित्र द्रुव चरित्र वेन प्रुथुवने पुरंजन पंचाध्यायनु वरणन करयोच पंचम स्कंदनो आरंभ प्रियवरत राजानी कथा थी थायो जेना जिवनमा व्रत प्रत्य प्रीती होय एना जिवनमा संपत्ती आवेजच जड़ भरत जे खुब ग्न्यानी हता है अमने रहोगन राजाने मुक्तिन उपदेश आपयो पांचमा सकंदना अंतमा थ्याविस प्रकारणा नरको वरणव्या चठा सकंदना आरंभे परिक्षिते प्रश्ण पुछे गुरुदेव आथ्याविस प्रकारणा नरको मा जवू न पड़े माटेशन करवू शुकदेव जी बे उपायो बताव्या एक प्रायश्चित पस्तावो अने विजू विमर्शनम ग्न्यान चठा सकंदनू नामच्छे पोशन लिला पोशन इतले पुष्टी पुष्टी अनुग्रह कृपा ठाकोर जी जीव मात्र पर कृपा करे चे अनुग्रह करे चे क्यारेक ने क्यारेक विद्वान ग्नानी महापुरुष्ट साथे संबंद बनाविया पे गरंथने साचा अर्थमा समझवानी मुल्यवान तक उभी करे जीव जो आतक जड़पी ले सद विचारों पर आचरण शरू करे जीवन नी गाड़ी ना सन्न थैला भगवाने ना भूतों न भविश्यती अतियाद भूत नृसिह अवतार धारन करयो प्रलादना केवाथी रन्यकशिपुने मुक्तियापी सात्मास्कन्ना अग्यार्थी पंदरा पांच अध्याए धर्म पंचाध्याई ना कहा अश्टमस्कन्ना प्रतमध्याए ने माटे गजेंद्र मोक्ष नी कथा कही त्यारबात समुद्र मन्थन नी कथा देवोनी संपत्ति जारे देत्यों पासे जतीरे भगवाने वामन अवतार धारन करयो बली राजा पासे त्री पदा पृत्वी त्रन चरन पृत्वी मागी देवोनी संपत्ति पुनह प्राप शुर्य मौश्म नुं वरंन करेज। है संतो दश्चमस कंधतो अत्यंत पवित्रचेजे मौश्री कृष्टण ना प्रागट्यतीशरूकरी नन्न महोच्सव औने प्रभुनी विविद लिलावनु वरणन करिू। अग्यारमोसकंद मुक्ती लिला बारमोसकंद आश्रे लिला कलीजना लक्षनो वरणव्या तरिकषितना मुक्षनी कता कही अने अंतमा आ हुंडीनु वरनन करी बारस कंदनो आ दिव्य ग्रंथ परमात्माना चरणोमा अरपन करयोज। पारेक परिवारद्वार चिल्ला साथ दिवस्ति गुकुलिया गाम गाटको परना आगने अटली विशाल संख्या बेवस्तु काऊं क्वांटिटी तो खरी पन क्वालिटी श्रोताओ वो उच्छा प्राप्त तता होए जम पोलिस इंस्पेक्टर पन करे आवया ते अमने पन कहूं के इतने अनुशासन से अटली शांती थी अटला डिसिप्लीन थी अटली विशाल संख्या माँ आप सववे एक आगरता पुर्वक कथानु श्रवन कर्यूं एक नानक्रु द्रश्टान कहूं पार्टिंग मेसेज तरीके एक घर मां महमान आवया बहुत सुखी परिवार महमान आवया मुटा सामाने परिवार मां जाओने तो महमान ने जे चा आपा एक बने ली तैयार आवे यू एव नो चोईसे बने ली चेज पी जाओ पभू मुटा हुटा फेमिली मां जाओन तरी चा आखी छुटी आवे गरम पाणी होए टी बैग होए साकर जुदी दूद जुदू तमारा टेश्ट प्रमाने बनावी लो पद्धती चे आवी रितनी तो मेमान आगल चा ने जाखी ट्रे मुखी एमाने गरम पाणी ली दो टी बैग अंदर मुखी दूद नाख्यू साकर नाख्यू जता ता इतला मा एक घर नो एक पंदर सत्तर वरश्ट नो चोकरो आवी एनका इंका नंका नंका नंगर उभारो हू नाख्या पूदू ओके पूछीू के अंकल के नाख्यू अंकल के बिटा तने गमे एक लिए चुकराए आखी वाटकी चार पिला खान नी उपाड़ी मुखी नाख्यू उंधी करें चुकराना जे पपा बेठा तो एकदम गरम दिगा ए शुकरे च्वे अंकल नी चाह बगार जी अट्टी बदी खान नखाए कितली गरी नोशे ने चाह इतली जगली थाश्यू परमात्मानु धाम एव परमात्मानु घर एले केकलू सुखी घर एव परमात्माना धाम एव अब्रजधाम नी अंदर अब्रुंदावन धाम नी अंदर आप सव साथ दिवस्ती मेहमान मरिन बेठाता अने आ बालके श्रिमद भागवतनी वाटकी आखी तमारमा उंधी करी दिदिछू। हवे तमे जेतली हलावशो आचरन रुपी चमची थी एटली आ भागवतना ज्ञानी अने भक्तीनी मिठाश तमारा जीवनमा आवशे हलाववानु काम तमारू। अन्तमा इतलूच कहूं के मातुश्री मम्तानी मूर्ती समा जयाबेन अने पिताजी जश्वन्त लालना पुन्यस्मरणमा अभागवत कथानुजे आयोजन थायू। मम्मेशा को माता पिताने मुक्ती अपावनार आपने कोण। आतो माता पिताना आशिरवाच छे के जने लिधे आवा सत्संग थाई शके बाकी पारेक परिवारना चारे भाईयों मारे क्यों छे। के इच्छा तो अनेक लोको करता होई श। संपत्ती पन अनेक लोको पासे होई छे। पने इच्छा ने इस संकल्पने साकार करी अने आटली सरस्रीते सफ़रता पामवी ए बधाना भाग्यमा नथी होतू भाई। एक जवात आपने कऊं के माता पिताना अनहद आशिरवाद ने खास करीने माता इमनों तो देही विलाए ताजे तरमात थयो छे। चंद्रिश भाई मने के माने छेले छेले आँखों नी तकलीफ पन टीवी पर जारे जारे आपनी कथा आउती होई। मा चुकता नहीं तुमने चंद्रिश भाई ने भावना बेने बात करी जारे पहली वक्त यमना घरे जवान उत्यारे। मातानो ये संकल्प बिटा भाई नी कथा आपने करिये। मानो ये दिव्य संकल्प मानी अनुपस्थिती मां। पड़ अनुपस्थिती केवड शरीर नी छे चेतना रूपे तो माना आशिर्वाद आखा समग्र परिवार मा पत्रा हैला छे। आने परमातानी ये शक्ती थी ये प्रेरणा थी चारे भाईयों इने समग्र परिवारे भेगा थाई। आ सुन्दर कारिय जे चंद्रेश्वाई वारम वार बोल्या के निर्विग ने पुरुन थायू एका दिवसना लगन नो प्रसंग होईं तो आपनने खबर छे केटला टेंशन थता होच। तो आतो साथ साथ दिवसनो प्रसंग अटली विशाल संख्यामा अटला बदालो को आवया आप सौना रदैमा बेठेल्या परमात्मा ने प्रणाम करी चार महत्वनी बातों कहूं सौथी पहला आपने एक मिनिट माटे मौन राखीश्यूं अपने अपने इश्टदेव से ह अन्तिम चार साथ दिनों में वह विचार हमारे मस्तिश्क में रिदहे में और जीवन में स्थीर हो अने साथे बिजी का अपने इश्टदेवने प्रार्थना करीश्यूं के आयो जग परिवार उपर समग्र समाज उपर प्रभुतारा आश्यरवाद वर्से जे कहीं दुष्ट वृत्ति ने छिला थुड़ाक समय थी आपने समाज मा फेलाती जोई रहा चीए प्रभु ए दुष्ट वृत्ति नों संहार थाए शांती प्रस्रे आत्मियता प्रस्रे समाज नंदन्वन बने भी प्रार्थना एक मिनिट नूं मौन राखी ने आपने बद्धा पुद्पताने इस्ट देवने करीश्यों ते पछी नियमे वो छे के प्रारंभ मा मध्यमाने अंतमा मंगलाचरन करवूं रोज तो आपने करता हाता मंगलाचरन नों श्लोक हूं बोलिश आप सव शांती थी ये श्लोक नों श्रवन कर जो त्यार बाद रुगव सवना वर्तन समान थाए आपना सवना रदयनी लागनियों समान थाए समान अमस्तु वो मनह आपना सवना मनना विचारों समान थाए अने एक परिवार तरीके एक समाज तरीके आपनों सतत विकास्थतो रहे ये वी प्रार्थना जे वेदना रुश्यों ये करी हती येनु वेक एक चरण हूं बोलिश मारा पच्छी आप सव अने छिल्ले साथ दिवसना आग्नियान यग्न दर्मियान वक्ता तरीके मारा थी कोई दोश रही गयो होई शुरता तरीके तमारा थी कोई भूल थेई होई आयो जको थी कोई वालेंटेर थी कोई ना थी काईक नथी थयू आपने बधाई बहु लागणी प्रेम श्रद्धाने उत्साथ ही करियू छे छता जानता जानता का इक दोश रही गयो होई तो महापुरुष्यों कहे छे त्रण वक्षत मोटे थी श्री हरये नमहा एवो उचार करवो एना थी दोश नो परिहार थाई छे संतोई थोड़ुक वधारे उमेर्यू के हाथ उपर करीने करवो आ हाथ उपर करवा पाच्वान नो पन हेतु एवो छे पक्तिनो द्रष्टी कौन छे मा नानू बालक बेठुए ने बाजू मा थी माँ पसार्थ हती होई बालक ने אिच्छा था एक मारी मां मने तेड़ी ले तो बालक श्यू करे छे मां सामे जो इन हाथ हुंनचा करे येले मां समझी जा साथ दिवस्थी आपनी वच्चे बेठी हती ए विदाही लेई रही छे भागवत रुपी मैयाने कईश्यू मा तारा विचारों अमारा जीवन मा उत्रे आचरण में करिये तारी कृपाना अधिकारी थाईए इतली अमारा पर द्रश्टी राक मा तारा खोडा मा बेश्वाना में अधिकारी थाईए तो हाथ हुंचा करी सव प्रथम एक मिनिट माटे माउन ते पछी मंगला चरण श्लोख हुं बोलिश आप सव एश्रवन करवानों छे त्यार बाद रुगवेद नो अंतिम मंत्र एक एक चरण हुं बोलिश मारा पछी आप सव अने छेवत हाथ हुं अम शाम ते शाम ते शाम ते हे हुआचा ते शाम ते शाम ते अे। आम शाम्ति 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 जन्माध्यस्ययतोन्वयादितरत श्चारतेष्वभिग्न्यस्वराद। तेने ब्रह्म्हरुदायादिकवये मुहियंतियत्सूरयाद। ते जो वारि मृदाउं यता विनिमयो यत्रत्रिसरगो मृषाद। धाम्ना स्वे नसदा निरस्तकुहकं सत्यंपरंधिमहे। समानीव आकूते समाना रुदया निवह। समाना रुदया निवह। समानमस्तुवो मनहां यतावसुसहासते यतावसुसहासते श्री हरये नमहां स्री हरये नमहां सर्वे त्रसुकिनसंतु सर्वे संतु निरामयां सर्वे बद्रानि पश्यंतु माकशिदु कमात्मयांत। अच्युतं केशवं श्री रामनारायनं क्रुष्णदामोधरं श्री वासुदेवं हर। श्री धरम अधवं श्री गुपिकावल्दवं जानकी नायकं श्री रामचंद्रं भजे। बोलिये श्री क्रुष्ण कनैयालारकी। श्री द्वारिकादेश कीजे। श्री गोवर धन्नात कीजे। श्री रान छोड रायकीजे। सियावर रामचंद्र भगवान कीजे। पवन सुत हनुमान कीजे। गणपति कजानन महराज कीजे। जगदंबे मात कीजे। सद गुरू देव कीजे। श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 बदरी नारायन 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 बदरी नारायन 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 बदरी नारायन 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 लक्ष्मी para HIORN 혐a लक्ष्मी नराय अराय फ्सार शफिया नराय राय नराय एto सत्या नारायन नारायन सुर्या नारायन नारायन सुरिय नारायन नारायन यग्ण नारायन नारायन सुरिय नारायन यग्ण नारायन नारायन स्वामी नारायन नारायन स्वामी नारायन नारायन स्वामी नारायन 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 भोलिये श्री कृष्न कर नाया लाल की जये पुझ्य भाई श्री ये बागवत कथाना सात्मा दिर से कथाने पुरुणा हुती करी अर्ण कोई ने तुरुकती थे नसे इवी सुंदर जानी इया बतावन थे निर्मान हमें मुखी पुथी जीना पुझ्य ने मारती हुँँ पारेक परिवार ना चारे-चार भायोंने मंच पर आवना परिक परिवार्नी मेनों देकरियो आतरफ थी आवे, कलनके यहां स्वामिना ध्रमना शन्तु भी राजे छे, पुझ्य देव प्रकाष स्वामी, पुझ्य चैतने प्रकाष स्वामी. कामन गारा कान, कामन भुकी धा, तभु कामन भुकी धा, हुमाखन चोरी मोहन, चित चोरी लीधा, ओम जय कारा कारा. नंदय शोदा गेर, वैकुं थे उतारी, हरी वैकुं थे उतारी, कालिय मरदन की हा, आयो देचारी, ओम जय काना काडा. गुण पड़ो, तुझ पार के में नहीं आवे, रभु के में नहीं आवे, भुनेती वेद पुखारे, पुनीत गुण गावे, ओम जय काना काला. ओ वरदनने तोलो टचली आंगरी, को हरी टचली आंगरी, इंध्र नुगर्वो काहरे, जय जय कीर थारी, ओम जय काना काल, जय काना काल, जय काना काल. पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेंद्रारं सदावसंतं उर्दयार विंदे भवं भवानी सहितं नमामी मंगलं भगवान विष्णो मंगलं गरुडद्वजा मंगलं पुंडरी काक्षो मंगलाजतनो अरे सर्वमंगलं भांगल शिवे सरवार्थसाधिके शरण्ये त्रियंबगे गौरे नारायनि नमोस्तुते हस्ते पुष्पानिंग्रित्वा मंत्र पुष्पान्जलिंग ओम् यग्यो भविष्णों यग्या एवांताथ प्रदितिष्ठते अपारेक परिवारे आत्मिय स्वजनो जैशी क्रश्णा सत्कर्म परिवार के तत्वावधान में केडिला फार्मासिटिकल्स परिवार द्वारा आयोजित वैश्विक सामुहिक ऑनलाइन श्रिमद भागवत सप्ताह जो पित्रु पक्ष में 11 से 17 सितंबर 2022 में निर्धारित हुई है उसका विश्व भर से इतना सुंदर प्रतिसाद आ रहा है हनुमान जयनती 15 अप्रिल के आसपास तक 500 से अधिक पोथी रजिस्टर हो चुकी है प्रियस्वजनों हमारे सनातन वैदिक हिंदु धर्म में करतव्य है कि जीन पितरों ने हमारे परिवार से हमारे बीच में से बिदाई ली है शरीर त्याग दिया है उनके श्रेयार्थ श्रीमद भागवत सब्ताह करना यह हमारा कर्तव्य बनता है संतानों के रूप में पितरों के लिए आप करना चाहें स्वयम के लिए करना चाहें आत्मकल्यान जिसको कहते हैं परिक्षित को जब पता चला कि मृत्यू समीप है तो बाद के लोग कथा करें इसी प्रतिक्षा क्यों करें हम स्वयम अपनी कथा का श्रवण न कर लें सबसे स्रेष्ठ होता है वो तो तो पित्रुश्रयार्थ आत्मकल्यार्थ या भागवत भक्ती के लिए किसी भी हेतु से आप इसमें जुड़ना चाहें आपका स्वागत है बतादू यह संपूर्ण निश्यूलक है इस टोटली फ्री सतकर्म परिवार और क्यडिला फर्मासिटिकल परिवार की और से यह स अभी इसी समय यूट्यूब चैनल पुज्यश्री भाई को सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म की लिंक मिलेगी लिंक पर क्लिक करोगे कि पूरा गूगल फॉर्म खुल जाएगा वो फॉर्म भर दीजिए सब्मिट कर दी आपकी पोथी रजिस्टर हो जाएगी प्रियस्वजनों जहां जहां भी विश्व भर में आपके स्वजन रहते हैं आप स्वयम तो पोथी रजिस्टर कराईए अपने सभी स्वजनों को भी प्रेणा दीजिए ऐसा मौका बार-बार नहीं आता है प्रियस्वजनों तो प्राट विशाल वैश्विक भागवत सब्ता में सम्मिलित हों गूगल फॉर्म की लिंक है डिस्क्रिप्शन में क्लिक करें फॉर्म भरें और जो कोई जानकारी आप यदी प्राप्त करना चाहें तो संस्था के फोन नंबर इमेल आईडी यह सब कुछ स्क्रीन पर उपलब् सकते हैं आईए पुथी रजिस्टर कराईए जैश्री कृष्णा